Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, चैनल पर जो है यूथ कम्पटीशन टाइम्स का जो हिंदी का जो यूपी पुलिस एसआई के लिए हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने जो सिलेबस में कवर किया है दोस्तों हिंदी के, आइए यहाँ पर देख लेते हैं। दो लेक्चर हो चुके हैं ऑलरेडी और ये आज का तीसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में जो हम लोगों ने कवर किया है वह हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएँ हैं। दूसरा जो सिलेबस का टॉपिक है वो हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान से संबंधित जो हिंदी वर्णमाला का है। और आज की इस वीडियो में तद्भव तत्सम से संबंधित जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन से पूछे गए हैं उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर के अब तक, तो यहाँ पर हम लोग व्याख्या के साथ कवर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्त, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो आइए हम लोग यहाँ पर तद्भव तत्सम से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न स्टार्ट करने से पहले आपसे यहाँ पर जो है माना जाता है कि आपने तद्भव तत्सम को कंप्लीट किया होगा, पढ़ा होगा। थोड़ा जान लीजिए कि तद्भव क्या होता है, बेसिकली बस ऊपर ऊपर आप समझ लीजिए तद्भव और तत्सम, ठीक है। जहाँ भी आपको थोड़ा संस्कृत की तरह दिखेगा आप उसको तत्सम समझिएगा, और तद्भव बिल्कुल एक ठेठ भाषा आप समझिए, ठीक है। तो बिल्कुल तद्भव, ठीक है, उसी के समान भाव स्पष्ट करेगा। तत्सम का मतलब हो गया जो है उसी के समान, ठीक है। तत् का मतलब उसके हो गया, सम का मतलब समान। तो यहाँ पर आप इतना ट्रिक समझिए दोस्त कि तद्भव जो है आप थोड़ा उसको ठेठ भाषा में आप समझेंगे, लेकिन जो आपका तत्सम होगा वह थोड़ा संस्कृत से संबंधित आपको दिखेगा, ठीक है। तो आशा है कि आप लोग पढ़े होंगे। आइए यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल द्वितीय पाली में पूछा हुआ प्रश्न है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द छांटिए। तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कपूर जो है तद्भव शब्द है और कपूर का जो तत्सम होगा वह होता है कर्पूर, ठीक है। आप संस्कृत में भी पढ़ते हैं कर्पूर गौरम करुणावतारम, ठीक है। तो यहाँ पर कर्पूर जो है वो संस्कृत हो जाता है, ठीक है। तो संस्कृत से मिलता जुलता आपको देखने को मिलेगा तत्सम। तो तद्भव जो होगा वह थोड़ा शुद्ध होगा, आप ठेठ भाषा में इसको समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? कपूर यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में तद्भव शब्द बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा अचरज।
अचरज शब्द का जो तत्सम होगा वह आश्चर्य होता है। अंधेरा है तो अंधेरा का जो तत्सम होगा वह अंधकार होगा। अंग रखा तो हो जाएगा इसका अंगरक्षक, वहीं पर आस का जो है वो आशा शब्द जो है वो तत्सम हो जाता है। आगे चल अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को आपको बताना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी सही दे रखा है, ठीक है, प्यासा, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्यासा तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम रूप होता है वो होता है पिपासु, जबकि पाषाण, कंगड़ तथा पक्ष ये सभी जो है वो तत्सम शब्द हैं। अगला प्रश्न है, संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन के प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? ठीक है, तो जो वही बताया गया कि जो तत्सम शब्द होते हैं बिल्कुल जो वो आपके संस्कृत से भाषा से बिल्कुल मिलते जुलते आपको देखने को मिलेंगे। तो वही यहाँ पर पूछा जा रहा है कि संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन यानी बिना हिंदी में परिवर्तन हुए प्रयुक्त हो जाते हैं वो शब्द, तो कौन से शब्द होते हैं? वो होते हैं आपके तत्सम शब्द। ऑप्शन भी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर-, परिवर्तन के प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहा जाता है? तत्सम शब्द कहा जाता है। और इनके विकृत रूप को क्या कहा जाता है? तद्भव कहते हैं। आवश्यकता अनुसार बने शब्दों को देशज शब्द भी कहा जाता है, जबकि विदेशी भाषाओं से हिंदी में आए हुए शब्द को क्या कहा जाता है? विदेशी शब्द। पच्चीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? देखिए ग्राम में आपको लिख रहा है कि ग्राम में थोड़ा संस्कृत से मिलता जुलता, ठीक है। अश्रु है, सूर्य भी आपको क्या है संस्कृत से मिलता जुलता, ठीक है। तो यहाँ पर जो डी दे रखा है ऑप्शन, वह जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा तद्भव। Option D is correct answer. माथा तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम होता है वह मस्तक होता है। ग्राम का जो तद्भव होगा वह गांव हो जाएगा, अश्रु का आंसू और सूर्य का जो है वो तद्भव सूरज होता है। अगला प्रश्न है कि तद्भव शब्द बने हैं, तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। तद्भव शब्द जो बने होते हैं वह संस्कृत शब्दों में कुछ बदलाव किया जाता है, ठीक है। और बिना संस्कृत बिना बदलाव तो असम हो जाता है और कुछ बदलाव अगर हो जाता है तो तद्भव। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है दोस्तों कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, निम्न में से एक शब्द दिए गए शब्द का सही तद्भव रूप क्या है? तो ग्राम जो दिया है, ग्राम का जो तद्भव होगा वह क्या होगा? तो ग्राम एक संस्कृत शब्द है, इसका तद्भव जो होता आता है वह गांव हो जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या 28 है कि तत्सम शब्द पहचानना है आपको। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो निद्रा दिख रहा है आपको संस्कृत का शब्द मिलता, ठीक है। अब यहाँ पर निद्रा का जो है अगर आप तद्भव करेंगे बिल्कुल ठेठ तो कहेंगे नींद, ठीक है, नींद आ रही है, नींद। कान का देखेंगे तो कर्ण होता है, मोर का मयूर हो जाता है और बंदर का जो है वो तत्सम क्या हो जाएगा? वानर, ठीक है।
तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब होगा, तद्भव शब्द है। प्रश्न संख्या 29 है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से एक शब्द दिए गए शब्द का सही तद्भव रूप क्या है। यानी मच्छिका दे रखा है और मच्छिका यानी ये आप समझ सकते हैं यह तत्सम शब्द है और मच्छिका का बिल्कुल ठेठ भाषा में आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे मक्खी उड़ रही है। ठीक है, मक्खी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, option D is correct answer. ठीक है, हम ठेठ भाषा में कहेंगे मक्खी बहुत उड़, मक्खी बहुत उड़ रही है, आज इसको हटाओ यहाँ से, समझ रहे हैं। तो मक्खी, मच्छिका ये संस्कृत में लगता है। ठीक है, अब मोर क्या है, मोर भी तद्भव है। ठीक है, तो मोर अगर तद्भव है तो इसका तत्सम क्या हो जाता है, मोर का मयूर हो जाता है संस्कृत में। ठीक है, मयूर। मेढक का आप देखेंगे तो मंडूक हो जाता है। ठीक है, भंवरा का अगर आप ये तद्भव है इसका तत्सम निकालेंगे तो भ्रमर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 30 है दोस्तों कि चतुष्पदी का तद्भव शब्द क्या होगा। चतुष्पदी, चतुष्पद यानी चार पैरों वाला, तो चारपाई भी है, चौपाई भी है। ठीक है, चौपाई तो चौपाई, चौपाया और चौपाल। तो यहाँ पर जो है एक्चुअली में क्या है, इनका जो आंसर है चतुष्पदी का अगर आप देखेंगे तो चतुष्पदी का जो आपका तद्भव शब्द होता है वो होता है चौपाई, समझ रहे हैं। अब यहाँ पर चौपाया, चौपाल, चारपाई थोड़ा डिस्प्यूटेड, आगे चल देखते हैं। तो यहाँ पर जो दोस्तों यहाँ पर विकल्प जो है तर्कपूर्ण नहीं है। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, आप समझिए जो चतुष्पदी है, चतुष्पदी का जो आपका तद्भव होता है वह चौपाई होता है। ठीक है, बस इतना याद रखना है आपको। आगे चलते हैं। जालक क्या है, जालक शब्द का आपको तद्भव शब्द बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा जालक शब्द का जो तद्भव शब्द होता है वह होता है झरोखा। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। व्याख्या को थोड़ा देख लेते हैं कि दिए गए विकल्पों में से झरोखा शब्द जालक का तद्भव रूप है। तद्भव यानी तद्भव का शब्द का अर्थ होता है उससे होना, अर्थात संस्कृत शब्दों से परिवर्तित होकर बने शब्द जो है वो तद्भव। ठीक है, हिंदी में अनेक ऐसे शब्द हैं जो निकले तो संस्कृत से ही हैं, पर प्राकृत अपभ्रंश पुरानी हिंदी से गुजरने के कारण बहुत बदल गए हैं। ऐसे शब्द को तद्भव शब्द कहते हैं। वही भाषा आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि इनमें से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है। तत्सम शब्द नहीं है, तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा, ठीक है, यानी तद्भव शब्द आपसे बता सकते हैं। देखिए जो चक्षु दिख रहा है तो चक्षु भी एक क्या है, संस्कृत का शब्द आपको दिख रहा है। ठीक है, तो चक्षु जो है आपका वह तत्सम हो जाता है। और उष्ण का भी आप देखेंगे ये भी जो है वो तत्सम शब्द है। ठीक है, और उसके बाद अगर बात की जाए दधि की तो ये भी है, लेकिन श्रृंगार जो है यह तद्भव शब्द है, क्योंकि जो श्रृंगार होता है इसका जो अगर आप तत्सम देखेंगे संस्कृत में थोड़ा तो हो जाएगा श्रृंगार। ठीक है, क्या हो जाएगा, श्रृंगार।
तो option B is correct answer. अगला प्रश्न है कि संस्कृत भाषा के शब्द जिनका हिंदी भाषा में प्रयोग करने पर रूप परिवर्तित नहीं होता है वह कौन से शब्द कहलाते हैं? तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब हो जाएगा तत्सम शब्द, ऑप्शन ए। 34 नंबर है, इनमें से कौन सा तत्सम तद्भव का सही जोड़ा नहीं है? तो जो दधि दे रखा है, दधि का जो है जो तत्सम है, ठीक है, दधि क्या है? एक तत्सम है और दही क्या है? तद्भव है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे उष्ट्र, तो उष्ट्र जो है वो आपका तत्सम और ऊँट जो है वो आपका तद्भव शब्द है, तो यह भी सही है। ठीक है, श्रृंगार शब्द दे रखा तो ये भी आपने देखा उपरोक्त में, तो ये भी सही है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर बचता है सी, तो सी आपका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि जो आपका नज़र देखा है, नज़र क्या है? तो नज़र जो आपका दे रखा है वह जो है आँख, ठीक है, आँख जो है तद्भव थोड़ी ना है, क्योंकि आँख जो है वो तद्भव का इसका जो तत्सम हो जाता है वो हो जाता है आपका अच्छी। ठीक है, अगर अच्छी और आँख दिया होता तो बिल्कुल सही सुमेलित होता। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option C is correct answer. आगे चलते हैं। धूरी क्या है? धूरी का मानक शब्द रूप लिखना है आपको, बताना है कौन सा होगा। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा धूरी का जो मानक शब्द रूप है, यानी कि आप कह सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि तत्सम शब्द आपको बताना है किसका? ज्येष्ठ का। ठीक है, तो ज्येष्ठ ऑलरेडी ये तत्सम शब्द है, इसका जो आपका तद्भव शब्द होगा वो क्या होगा यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए बड़ा। ठीक है, बड़ा क्या है? तद्भव रूप हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि कौन सा शब्द यहाँ पर जैसे कि ज्येष्ठ है, तो एक्चुअली में अगर आप देखेंगे ज्येष्ठ का जो होता है वो जेठ होता है। ठीक है, जेठ बोलते हैं ठेठ लैंग्वेज में लोग, डेठ। ठीक है, तो जेठ जो होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में है नहीं, तो आप ऑप्शन ए जो है वो सही चूज कर लेंगे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। किंचित जो है एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होगा? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा किंचित जो है आप संस्कृत से देखेंगे तो किंचित का मतलब होता है थोड़ा। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा कुछ। ठीक है, क्या हो जाएगा? कुछ यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर जो है हम लोगों ने कवर कर लिया, ठीक है। जो आपका नेक्स्ट लेक्चर होगा वह होगा आपका पर्यायवाची से संबंधित। तो अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पर्यायवाची के साथ। Thanks for watching. और बात आती है PDF की। PDF जैसे ही चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे दूसरा, ठीक है, पूरा हिंदी जो है मौलिक व्याकरण पूरा ज्ञान, ठीक है, तो यहाँ पर जो है PDF जो है प्रोवाइड कर दी जाएगी दोस्तों, ठीक है।